नमस्कार आप देख रहे हैं इस नूज और मैं हूँ आपके साथ आसीज चुनाव सफर का आज पांचवा दिन है पहले सिवान मैरवा होते हुए छपरा पहुचे फिर बेगु सराय होते हुए फिर मोकामा और अब बाढ़ में है बाढ का नाम सुनते ही या फिर यू कहले इस एरिया का नाम सुनते ही एक नाम याद आता है जैन में वो नाम है अनन्द सिंग और जो हमारे बगल में बैठे हैं इनका परिचे हम इनसे खुद दिलवाते हैं क्या नाम है आपका नाम है प्रेखते रहे एक दिन के लिए जिला बना जिला हट गया फिर आज तक के अनुमंडल के अनुमंडल ही है लेकिन पाटी के सभी आला अधिकारी नेता उन लोग श्रम धोके पी गए हैं बाढ को जिला बनाये नहीं लेकिन उन सभी पाटी को बाढ जिला अध्यक्ष यहां नियुक्त हो गया जब जिला बने ने किया तो उसका अध्यक्ष जिला कहां से आएगा लेकिन उन लोग सभी चीज धोकर पी गए हैं इसलिए कुछ भी बना सकते हैं और हम बनने के बाद में जिला के लिए हर संभब हर लड़ाई चाहे अंदोलन हो या हाय कोट जाना परे स सारा चीज़ हम करेंगे और बाड़ को जिला बनाएंगे यह चाहत रखते हैं दखिए जिला के साथ साथ बेरोजगारी चरन सीमा पर है उसमें भी जो भी मेरे बेरोजगार भाई बंधू हैं उन लोग को भी लगो डियोग हो पुटूर्ज डियोग हो या कियी भी धंदा करना चाहेंगे उसमें हम उन लोग को अपना उद्योग भवन या किसी भवन से भूब पहन्ड दिलवा कर उन लोग को हम भी कारगर कराएंगे उसके बाद सिकशा के मामला में तो इतना बत्तर हो गया है जिसका कोई सीमा नहीं है अगर कोई 50 रुपया भी कमाता है महीना के तो भी अपना बच्चा को सरकारी स्कूल में नहीं भेजेगा वह 15 रुपया भी लेगा तो उसको प्राइबेट में भेजेगा आज सभी सरकारी स्कूल का एकदम बत्तर इस्थिती है लेकिन प्राइबेट स्कूल का बोलवाला है और उसी तरह से चिकित्सा चिकित्सा में भी बाड अनुमन लिये आस्पताल है यहां आज जब राम नरेश वावु डियेस थे उस समय सभी परकार का उप्रेशन बाड में होता था डॉक्टर बीपी सिंग थे उन लोगों ने भी उप्रेशन यहां करते थे चुके इन लोग सर्जन थे लेकिन इन लोग के रिटायर होने के बीपी सिंग सहाब या राम नरेश वावु इन लोग जब रिटायर कर गए और रमेश वावु अरून वावु इन सब रिटायर हो गए डोली रानी लेडिज की डाक्टर थी इन लोग रिटायर होने के बाद चिकित्सा में उस जिस दिन से ही लोग बाड होस्पीटल से निकले हैं उस दिन से एक दिन भी ओटी रूम में आज 20 बरस 25 बरस में एक दिन भी ओटी रूम में कोई कहीं ची नहीं चलाया होगा एक हाइड्रोसील हो हरुनिया हो बावासीर हो अपेंडिस हो इस तरह का भी ऑप्रेशन एक भी नहीं हुआ है इस से भी इसको भी जाने दिजिए अगर हान तुट गया तो भी आप पटना जाईएगा रेफर हो किसी भी चीज में रेफर करने किसी बाइस के पास कुछ नहीं है और यहां पर इन लोगों का है कि कुछ लोग अपने जगह पर दूसरे से भी सर्विस करवा रहे हैं इस तरह का इस्थिति यहां का बना हुआ है और फेमली प्लानिंग बला जो भी या इसू प्रसब है या कुछ भी होना रहता है तो बाढ़ होस्पीटल एजेंट का काम करता है कभी उस private hospital में कभी उस private hospital में कभी उस private hospital में सबी जगा भेजते रहता सब जगा से इसको कमीशन मिलता है हाथ पर भी तूड जाएगा तो भी कहीं private में भेज़ देगा हम है इसे मिलेगा इसलिए हम जब बनेंगे तो यहां सर्जन होगा फिजीसियन होगा और कोई भी जिसको नॉर्मल भी इसू होता है प्राइवेट पे भेजने के बाद में 20 जार 25 जार प्या एक गरीब का लगता है इस चीज को हम सुधार करेंगे आपने एक चीज बोला कि सिक्षा को भी सुधारेंगे आपके निजरिये से बिहार का सिक्षा अस्तर कैसा है और कैसा होना चाहिए आगे चलके दखिए आज पंचानवे के और अंठानवे और निनानवे के बाद कोई भी सरकारी इसकुल में पढ़ना नहीं चाहता है चुके ना तो वहां मास्टर है ना और कुछ है और उसके बाद में जब मास्टर भी इसन है कि उसको अपने नहीं आता है तो दूसर के की पढ़ावे और मास्टर भी है, तो जो यहां का है, पहले होता था कि एक बलावक से उसी बलावक में कहीं दूसरे जगा स्थान अंतर होता था, इन लोग यहां से उठा करके भेज देते हैं पटना, अब पटना से उठा के भेज देते हैं बेगु सराय, आउसे इस्थिती में उन लोग को कोई भी स्कूल में नहीं जाता है और खास करके उन लोग को जो भी सिच्छक हैं उनका भी बहुत काफी इन लोग से भी डिस्टर्बेंस हैं उस चीज को भी हम सभी मास्टर को बुला कर जीतने के बाद पहला बार बार निंग देंगें कि आप लोग संभल जाएए और अपने समय पर स्कूल जाए है नहीं जाने पर होगा करवाई हुआ हाँ। कि कोई टीचर चल्जाता है बेतन के लिए कोई चल जाता है मीटिंग में तो कोई चल जाता है ribs में तो कोई चल जाता है इसमें तक कूल मास्टर मास्टर पढ़ावेगा यहां इसका भी कमी है और खास करके सभी विद्याले में सिच्छक का बहुत बड़ा कमी है जिसके कारण 20 बरसों में प्राइवेट संस्थान का माले माल होगी है यह करण वीर सिंग है करण वीर सिंग यादो चो कहते हैं कि सिच्छा का सर यहां पर नहीं है और आने के बाद पहले वार्णिंग देंगे उसके बाद सिच्छकों पर कारेवाई करेंगे यहां जब मैं आकर वेट कर रहा था कि बा रानी नाम है आए मैं इनके साथ सारी चीजों को दिखाता हूं कि बड़ा इंट्रेस्टिंग फैक्ट है यह सारी चीजें वह सारी चीजें आखिर क्या कुछ हैं इसके लिए मैं कैमरे को पलट देता हूं और हमारे आगे आगे चलेंगे कंडवीर सिंग और हम उनके पीछे- पीछे अब यही वो रानी है जिसके जिसको आपने सवाल आपके एक सवाल है आपसे आपके पिताजी साथ सिक्षक है या फिर सिक्षा विभाग में नहीं अच्छा करमचारी थे आपका यह खयाल कैसे आए आपको खयाल मतलब होता ना है कि जो पिता करें सिक्षा भी भाग में है तो फिर मेतागिरी में आप गए यह सारी चीजिए हमको बच्चे से लगाओ जानवर से लगाओ था और एक चबीला भी है जाएगा वह खटाल है आपके वह कैसा है जरा वह बहुत बढ़िया है जरा सिखाएं चलिए इनके समर् लोग गये ते इससे क्या नजर आता है जनता में किस तरीके का उत्सा है जनता का बहुत बड़ा सनेह और प्यार मेरे साथ है जी हम जनता के बल पर अलेक्षान लग रहे हैं जी यह और हम कंडिडेट ने हैं पूरे बाढ़ के सभी मत दाता कंडिडेट के रूप में काम कर इसमें कितनी भैस और गाय कुल मिला के कितनी होंगी भैस हो जाएगा बारा चौदा को हां और उसके बाद में गाय करीब 30-35 को चालिस तो गाय मतलब कुल में आके 60-70 का है किसाब है यहीं वो खटाल है जो की कंडवी सिंजादो जी का है यहां पर करीबन 40-50 गाय हैं और 17-18 भैसे हैं क्यूं यह कुछ जादी बड़ी लग रही है वो गिरिया का गिरिया है यह जफरावादी गिल नसल की भैस हां है एए गुज्रात में होता है यह इसकी खासियत क्या है इसका खासियत दूद में बहुत इसका टागतवर हैं और मोटा दूद होता अच्छा होता और जादा दूद करती है कितना कितना अदाम होगा इसका इसका 3,60,000 यह और भी कूछ गाए ऐस है कि आपके वगाै है मैं मतलब जत्रा पत्रा के लिए बहुत इसका सिंग दोनों हिलते रहता है अच्छा है यह बहुत सुभ गाय माना जाता है और जसला है महादे है भगवान भोले नाथ पर भी इसका दूद चड़ता है यहां और भी तमाम सारी गाये हैं कैमरे के पीछे के सहायक है आपका नाम क्या है विजय यादो जी यह मेरी मदद कर रहे हैं माफ कि यह मेरी मदद कर रहे हैं इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद यहां तमाव गील नसल का गाय है यह जी फोड़ा इधर आज़े यहां पर आगे इसकी खास्यत क्या है इसका दूद भैस के तरह गढ़ा होता है बहुत तागत वर दूद होता है और इसको ज कैंसर से लडने का भी इसका दूद का छंबता है अच्छा इस गिल गाय और बھی कुछ आसी गाय कि आपके बास मैं भी गोरगपूर का का ही हूं एक आप को आया यह वाला यह वाला यह वाला ज़र दिजे कहो पर हूं दूद्ध गड़ा होता है और और कोई विदि मारी अदमी हो यार निरोग अदमी हो इसका दूद्ध खाने में उसको बढ़िया लगता है और यह सब का दूद्ध पतला होता इंसरगायों का इसका होगा 120 गरम छेना अच्छा होगा 800 गरम छेना इसके एक लीटर दूद्ध में एक लीटर दूद्ध में इतना डिफ्रेंस तो हमने दिखाया कि कैसे कर्ण वीर सिंध्यादव राजनीति के साथ कि सभी को मैट लगाया हुए है यह मैट ताकि गायों और भैसों को कोई दिक्कत ना हो और अराम से रह सकें यह मैट का खर्चा कितना आता होगा कुल होगा 75 पीस मतलब कुछ ज्यादा है तो यह हमारे साथ कर्ण वीर सिंध्याद हो थे जो कि राजनीत के साथ-साथ जानवरों में भी दिल्चस्पी रखते हैं और उनका ध्यान भी रखते हैं एक बात होती है कि जानवर पाल लेना लेकिन उनके साथ-साथ इसका रख र उस पर बैठी हुई हैं और यह साफ सफाई का कैसे क्या प्रोसेसर बस अभी कुल को खाना हो गया खा लिया है उसके बाद में सभी चीज़ को पानी वह पाइप जोड़ा हुआ है वहाँ पर पाइप लगा हुआ डिलाइबरी आ उससे ले करके सभी को धो देगा एकदम चक है यह जो ट्रीस है थे आपना दिमाग है यू आपर मगई समय सभी के लिए खाना फ़ुर्म पुल रहा है उसमें भाठर है फिली रुट्यक्रश्टी ऐसम्हाभ पंदरफ capable अच्छा स्वंहाण थे अच्छा इस हिर्फ सब्ना खाना है तो यह हुई अश् watts đ escote ऐसमें कितन तो देखिए एक नेता के साथ साथ एक जानवर ट्रेमी भी है कर्णवीर सिंग्यादो अब आगे यहां की जनता किसको चुनती है यह तो आगे कि वक्त बताएंगे और 10 नौंबर को इसका फैसला हो जाएगा तीन चर्णों में चुनाओ है पहला 28 अक्टूबर दूसरा 3 नौ अब करें दो नाम है यह कितने सालों से हैं आपके पास मेरे पास यह एक डेर दो साल से बोलता भी है अच्छा यह मिठू है जिस तरीके से जूल रहा है ऐसा लगता है कि आपके बातों का रिस्पॉंस दे रहा है आप यह माता जी है क्या कैसी है माता जी पहले तो प्रणाम और आप किस तरीके से आसिरवाद देती है अपने बेटे को कि वो बेटा का सिर्वाद तो दे लिए वेटा का सिर्वाद दे लिए ताना पास हो लगता है यहां के विधायक जो वर्तमान हुंसे खुझ है यहां के जंता बिल्कुल नहीं जंता से पूछ लिए अच्छा अगर आपको मैं पूछ अपंदर पास्वाद अपंदर जय क्या लगता है इधा इसना हो गतां जीतेंगे सारा जंता एक तरफ वह है लल्व मुख्य के लिए बच्पन से की किसी के मारनी हरनी साधी विए सब में मदद करते है इसलिए हैं इसलिए इनको जोटाना है हर देम हर हाल में हर हाल में हर करते हैं अपने पैसे देखें जनता के बीच में किस तरीके से बैठ कर और सबसे बाते कर रहे हैं एक जमीन जमीन से जुड़ा नेता ऐसा ही होता है ऐसा नदर आता है और ये इनका ओफिस है छोटा सा जहां पर ये इंट्रिव्यूस दिया करते हैं अभी कलिए बस इतना ही और